Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, आज है चार अगस्त और चार अगस्त को SSC Phase 10 का आपका फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो गया है, जिसका कि आपको सटीक एनालिसिस करवाऊंगा इस वीडियो में। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा। चार अगस्त को फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में जितने भी रियल ऑथेंटिक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे गए थे, वो सभी क्वेश्चन ही अपने करेंगे इस वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और SSC Phase 10 Exam की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आज अपने जो क्वेश्चन करेंगे वो फर्स्ट शिफ्ट के होंगे। फर्स्ट शिफ्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि विजय हजारे जो ट्रॉफी है वो किस खेल से रिलेटेड है। देखिए, विजय हजारे ट्रॉफी से एमटीएस एग्जाम में भी बहुत क्वेश्चन आए थे और आज आपसे फेज टेन के फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा है। तो ये आपका क्रिकेट खेल से विजय हजारे ट्रॉफी संबंधित है, तो क्रिकेट वाला ऑप्शन आपको करेक्ट करना था। और अपने बात करें क्रिकेट से संबंधित जो जितने भी जो मुख्य ट्रॉफीज़ हैं वो आप एक बार देख लीजिए, जैसे कि Ashes cup, Asia cup, C K Naidu trophy, Cooch Behar trophy, Deodhar trophy, Duleep trophy, Gavaskar Border trophy. ये जितनी भी ट्रॉफी यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है ना, ये सभी क्या है, क्रिकेट के खेल से संबंधित हैं। और आप एक बार इनको देख लीजिए जिनका भी आगे एग्जाम बाकी है, क्योंकि हो सकता है आने वाले शिफ्टों में यहीं से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे आज पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में कि सबसे पुराना शहर कौन सा है। ऑप्शन में कैंडिडेट्स बोल रहे थे कि वाराणसी दिया गया था। देखिए, अगर ऑप्शन में वाराणसी था तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाराणसी। वाराणसी पुराना सबसे शहर है, ये भारत का सबसे पुराना शहर है और सबसे पुराने धर्म हिंदू धर्म का जन्म स्थान भी है। बनारस या काशी के नाम से भी जाना जाने वाला यह शहर उत्तर भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के गंगा नदी के तट पर स्थित है और ये ग्यारहवीं शताब्दी ईसा पूर्व में अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, छियासीवां संविधान संशोधन ये किससे संबंधित है। देखिए, छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 में अनुच्छेद 21 ए को जोड़ा गया, जो यह घोषणा करता है कि राज्य में 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन में इनमें से ही कुछ आपको दिया होगा, वो आपको करेक्ट करना था। अगर आपसे आर्टिकल पूछा था तो आर्टिकल हो जाएगा 21 ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था एग्जाम में फर्स्ट शिफ्ट में, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि किस राज्य की है। 2011 जनगणना से लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, चाहे एमटीएस एग्जाम हो चाहे ये फेज टेन का हो। 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जो जनसंख्या वृद्धि जो दर था वो आपसे पूछा गया, तो ये था मेघालय राज्य का। कितना था? सत्ताईस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, जो कि राज्यों में सबसे अधिक था। और सबसे ज़्यादा जो जन जनसंख्या वाला राज्य अगर आपसे पूछे तब आप कहोगे उत्तर प्रदेश। सबसे कम अगर आपसे पूछे जनसंख्या वाला राज्य 2011 की जनगणना के अनुसार तब आप कहोगे सिक्किम। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया एग्जाम में आज, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? कुछ कह रहे थे प्रथम युद्ध हुआ था, कुछ बोल रहे थे द्वितीय युद्ध पूछा था। अगर द्वितीय युद्ध पूछा है तो 5 नवंबर 1556 को हुआ था। 5 नवंबर 1556 को उत्तर भारत के हिंदू सम्राट हेमू और मुगल सम्राट अकबर की सेनाओं के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई लड़ी गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, और अगर बात करें अपने पानीपत के प्रथम युद्ध की, जो कि 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी की सेना के बीच में लड़ा गया था, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। द्वितीय युद्ध अपने अभी कर चुके हैं, अकबर और हेमू के बीच में हुआ था 1556 में। तृतीय और आखिरी जो युद्ध हुआ था वो 1761 में हुआ था, दुरानी साम्राज्य और मराठा साम्राज्य के बीच में। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया था एग्जाम में कि लॉर्ड डलहौजी ने हड़प नीति में पहला किस राज्य को बनाया था? लॉर्ड डलहौजी ने हड़प नीति में पहला राज्य जो बनाया था वो था सत्तारा। सत्तारा को अठारह सौ अड़तालीस में, जैतपुर और संबलपुर को अठारह सौ उनचास में, वगाटको को 1850 में, अदेरपुर को अठारह सौ बावन में, झांसी को अठारह सौ तिरपन और नागपुर को अठारह सौ चौपन में हड़प कर कंपनी राज्य का हिस्सा बना लिया गया। इसके अलावा हैदराबाद के वराड क्षेत्र को भी अठारह सौ तिरपन में मिला लिया गया। सबसे पहला पूछा था तो सतारा आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, टीपू सुल्तान किस राज्य से थे? तो इसका आंसर होगा कर्नाटक। 20 नवंबर 1750 में कर्नाटक के देवनाहल्ली में जन्मे टीपू का पूरा नाम सुल्तान फ़तेह अली खान साहब था। उनकी वीरता से प्रभावित होकर उनके पिता हैदर अली ने जो है ना उन्हें शेर ए मैसूर के खिताब से नवाजा था। अंग्रेजों से मुकाबला करते हुए श्रीरंगपट्टनम की रक्षा करते हुए 4 मई सत्रह सौ निन्यानवे को टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, गेम चेंजर ये निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर की जीवनी है? गेम चेंजर जो है ये पाकिस्तानी क्रिकेटर शाहिद अफरीदी की जो है ना आत्मकथा का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इनका संबंध है तबला वाद्य यंत्र से। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि शेर शाह सूरी का मकबरा जो है ये कहाँ पे स्थित है? तो शेर शाह सूरी का मकबरा बिहार के सासाराम में स्थित है, जिसका निर्माण 16 अगस्त 1545 में पूरा हुआ था। मकबरा सम्राट शेर शाह सूरी बिहार के पठान की याद में बनवाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा था आपसे, ये अब सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन है, फर्स्ट शिफ्ट के कर लिए हमने। सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन में पूछा था अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप का विजेता कौन था 2022 वाला, जिसमें विजेता हमारा भारत देश था। भारत ने पांचवीं बार अंडर 19 वर्ल्ड कप अपने नाम किया।
फाइनल में इंग्लैंड को हराया, इसलिए उप विजेता इंग्लैंड था। और वहीं बात करें ये कहाँ पे खेला गया था, वेस्ट इंडीज़ में खेला गया था। अगला क्वेश्चन पूछा था राज्य के नीति निर्देशक तत्व ये किस आर्टिकल में दिया गया है, तो ये भारतीय संविधान के आर्टिकल 36 से इक्यावन तक में जो है ना दिया गया है। तो यहाँ पे 36 से इक्यावन आपका करेक्ट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आया था राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत ने कितने पदक जीते। 2018 में गोल्ड कोस्ट राष्ट्रमंडल खेलों में भारत ने रिकॉर्ड 9 पदक जीते थे, तो 9 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था बिलीव ये किस खिलाड़ी की आत्मकथा है, तो देखिए फर्स्ट शिफ्ट में भी आया था एक क्वेश्चन और सेकंड शिफ्ट में भी पूछा है। बिलीव जो है ये सुरेश रैना की आत्मकथा का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था इनमें से कौन मौलिक कर्तव्य नहीं है। अब देखिए स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर वर्ष 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में शामिल किया गया है। और आपसे पूछा है कि कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है, तो ऑप्शन तो हमारे पास है नहीं, पर आप देख सकते हैं टोटल वर्तमान में संविधान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जो आपके स्क्रीन पे हैं। इनमें से जो भी इनको छोड़कर जो ऑप्शन था ना वही आपका राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। एक पूछा था आई I S F का फुल फॉर्म, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था गेम चेंजर, ये वाला क्वेश्चन अपने कर चुके हैं गेम चेंजर, और ये जो दो क्वेश्चन थे ये फर्स्ट शिफ्ट के थे, ठीक है। तो आज फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में आपका जो एग्जाम हुआ था उसके जितने क्वेश्चन हमारे पास थे रियल क्वेश्चन वो सभी अपने कंप्लीट कर चुके हैं। और ये वाला जो क्वेश्चन था ना जो मैंने आपको करवाया था मौलिक कर्तव्य वाला, इसमें आप देख सकते हैं ग्यारह मौलिक कर्तव्य होते हैं टोटल। इनके अलावा जो भी आपको ऑप्शन दिया गया होगा वही आपको राइट आंसर बताना था। और जितने भी फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में जिन्होंने भी एग्जाम दिया था, अगर कुछ और क्वेश्चन आपको याद है तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट में अपने क्वेश्चन कमेंट जरूर कीजिएगा, उनको मैं ऑल शिफ्ट में कवर कर लूँगा। और इसके बाद जो आपका थर्ड और फोर्थ शिफ्ट का एग्जाम जो है ना, और उसका और साथ में फर्स्ट सेकंड के जो क्वेश्चन छूट गए हैं उन सभी का एनालिसिस आपको शाम को जो ऑल शिफ्ट की वीडियो अपलोड होगी चैनल पे उसमें कंप्लीट रूप से किया जाएगा। इसलिए जिनका भी फर्स्ट सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था, कुछ क्वेश्चन अगर याद है तो कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।